फ्रेंड्स, आप सभी का वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल सबके सब पर। आप स्क्रीन पर जिस फोटो को देख रहे हैं इसे मैं 100 परसेंट पर करके दिखाता हूँ। उसके बाद बात करते हैं, अगर आपको इस तरह के फ़ोटोज़ स्किन Retouching करने के लिए आता है तो आप क्या करते हैं। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि अगर हमारे पास इस तरह के फ़ोटोज़ आते हैं स्किन Retouching करने के लिए तो क्या डायरेक्टली फ़िल्टर्स यूज़ करके स्किन Retouching करना चाहिए या उससे पहले कुछ और मैनुअल वर्क करना ज़रूरी है। तो मेरा सजेशन आप लोगों के लिए ये होगा कि सबसे पहले टूल्स को यूज़ करके जितना मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज़ हों आप इन सभी स्पॉट्स को हटा लीजिए, यानी रिमूव कर लीजिए, और उसके बाद अगर फ़िल्टर इस्तेमाल करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। कैसे करना है देखिए, सबसे पहले मैं इसकी एक कॉपी करता हूँ, कंट्रोल जे से हमने कॉपी कर लिया। अब उसके बाद यहाँ पर मैं यूज़ करने वाला हूँ spot healing brush tool. Spot healing brush tool जब आप यूज़ करते हैं तो यहाँ पर भी एक गलती होती है कि आप मोस्टली प्रॉक्सिमिटी मैच या क्रिएट टेक्सचर इन दोनों को सिलेक्ट कर लेते हैं, जबकि आपको इसे सिलेक्ट नहीं करना है। ध्यान रखें कि आपका कंटेंट अवेयर सिलेक्टेड हो, साथ ही साथ आप सिंपल ऑल लेयर्स को भी सिलेक्ट करके रखें। और एक चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि देखिए ब्रश का जो यहाँ पर सेटिंग है उसको याद रखें, आपके हार्डनेस 100% नहीं होना चाहिए। अगर आप हार्डनेस को 100% रखेंगे तो आप जिस स्पॉट को हटाएंगे वहां पर प्रॉपरली मैच नहीं करेगा। कंटेंट अवेयर का काम है कि मैच कराना आउटसाइडर स्किन से। साथ ही साथ आप यहाँ स्पेसिंग को बढ़ा करके रखते हैं या कम करके रखते हैं, यानी 1%। आपको इतना नहीं रखना है, 20 टू 25% से ज़्यादा नहीं रखेंगे। फिलहाल मैं 25% आइडियल माना जाता है, मैं 25% रखूंगा और उसके बाद यहाँ से एंटर प्रेस करेंगे। अब देखिए इस स्किन पर जितने भी स्पॉट्स हैं उसको प्रॉपरली जूम करूंगा और एक एक करके मैनुअली हटाऊंगा और उसके बाद फिल्टर इस्तेमाल करेंगे। कैसे करेंगे आप इस वीडियो को अच्छे से देखिए, समझिए। इसके बाद आपको स्किन Retouching में काफ़ी इंप्रूवमेंट नजर आएगी। देखिए कैसे करता हूँ। ये जब आप जूम करेंगे तो इस तरह से आपको टेक्सचर दिखाई देगा। इसको अच्छे से जूम करने के बाद अपने ब्रश को फिट कीजिए। ब्रश को बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है, आप इतना बड़ा रखें जितना बड़ा वो स्पॉट है उससे थोड़ा सा बड़ा रख सकते हैं, या फिर आप उसके बराबर ही रखें। फिलहाल आप दो बार में या एक बार में क्लिक करके हटा सकते हैं। जैसे यहाँ से हटाया, उसी तरह से यहाँ हटाना है। अगर मैं इतना बड़ा ब्रश रखूँगा तो इसका रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा, इसलिए मैं इसके ब्रश साइज़ को थोड़ा छोटा रखूँगा और दो तीन बार में क्लिक करके इसे हटाऊंगा। ये देखिए स्पॉट हीलिंग ब्रश टूल से यहाँ पर हमने प्रॉपरली क्लीन कर दिया है। जो थोड़ी बहुत रेडनेस आपको दिख रही है उसको जब फिल्टर यूज़ करेंगे तो आसानी से हट जाएगा। तो एक एक स्पॉट को मैं हटाता हूँ ऐसे ही। मैं थोड़ा फास्ट कर देता हूँ ट्यूटोरियल को ताकि आप लोगों के लिए आसानी हो सीखना।
अब आप देखिए मैंने स्पॉट हीलिंग ब्रश टूल को यूज़ करके कितना ज़्यादा वर्क किया है। अगर आप इतना वर्क नहीं करेंगे और डायरेक्टली फिल्टर यूज़ करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलने वाला है। अब देखिए बिफोर आफ्टर, ये देखिए बिफोर एंड आफ्टर। अब हमें यहाँ से फ़िल्टर अप्लाई करना है। फ़िल्टर को अप्लाई करने से पहले इसकी कॉपी बनानी पड़ेगी। अब यहाँ से हम लोगों को फ़िल्टर अप्लाई करना है। फ़िल्टर अप्लाई करने से पहले आप इसकी कॉपी कर लीजिए। कंट्रोल जे से आप कम से कम दो कॉपी करेंगे इसकी। जैसे हमने दो कॉपी और कर ली है। अब आपका जो मेन लेयर है वो लेयर नंबर वन है। बैकग्राउंड लेयर को फिलहाल आप भूल जाएं क्योंकि आपका जो वर्क स्टार्ट होगा वो यहाँ से होगा। तो अब आप ऊपर के दोनों लेयर को स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर लीजिए। यहाँ राइट क्लिक करेंगे और कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट करेंगे। इसे भी कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट आप कर लीजिए। उसके बाद ऊपर वाले लेयर की आई बॉल को क्लोज करेंगे और नीचे वाले लेयर पर रहते हुए आपको यूज़ करना है फिल्टर, यहाँ से ब्लर और यहाँ से गॉसियन ब्लर। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, 10 से 15 पिक्सल्स आप यूज़ करेंगे। फिलहाल मैं 10 पिक्सल्स यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ से ओके कर लेंगे। अब उसके बाद आप ऊपर वाले लेयर पर आएंगे, इसके आई बॉल को ऑन करेंगे और यहाँ से आप इसके मोड को चेंज करके यूज़ करेंगे विविड लाइट। और उसके बाद फिल्टर में जाएंगे, अदर में जाकर हाई पास यूज़ करेंगे। और हाई पास यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपको यूज़ नहीं करना है। आप हाई पास यहाँ पर यूज़ करेंगे दो से तीन पिक्सल्स, जितना कम करेंगे उतना अच्छा होगा। फिलहाल मैं टू पिक्सल्स यूज़ कर रहा हूँ और उसके बाद यहाँ से ओके कर लेंगे। अब आप ऊपर के दोनों लेयर को कंट्रोल प्रेस करके सिलेक्ट कर लें और कंट्रोल जी से ग्रुप कर लें। ग्रुप करने के बाद इस पर हम लोग लेयर मास्क अप्लाई करेंगे, लेकिन लेयर मास्क को हम लोग इन्वर्स करके यूज़ करेंगे। इसका शॉर्टकट होता है alt and click on layer mask. तो मैं ऑल्ट प्रेस करके क्लिक कर रहा हूँ लेयर मास्क पर। ये देखिए इन्वर्स हो चुका है एक ही बार में। अब हम लोगों को यहाँ से ब्रश टूल यूज़ करना है। ब्रश टूल की सेटिंग्स ऐसी होनी चाहिए कि आप इसके हार्डनेस को ज़ीरो परसेंट रखेंगे और इसके साइज़ को जैसी ज़रूरत होगी वैसा रखेंगे। इसके ब्लेंडिंग मोड को आप नॉर्मल रखेंगे, ओपेसिटी 100% होना चाहिए और फ्लो को कम रखेंगे। आप फ्लो बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, आप 50% फ़िलहाल रख सकते हैं। ब्रश टूल को छोटा रखते हुए आप पेंट करना शुरू कीजिए, लेकिन जो पेंट करेंगे तो आपका फोरग्राउंड कलर वाइट में होना ज़रूरी है। आप यहाँ से क्लिक करके वाइट कर लीजिए। अब उसके बाद देखिए हम लोग सिर्फ पेंट करेंगे इसके ऊपर। पेंट करते के साथ नीचे का जो टेक्सचर है वो आना शुरू हो जाएगा जो हमने अप्लाई किया था। अब आपको इसके फ्लो को और कम करना है। फ्लो को इस बार आप 30-20% के आसपास रख सकते हैं। फिलहाल मैं 30% रख रहा हूं और उसके बाद जूम करके आराम से पेंट करूंगा।
जब आप फेस पर पेंट कर रहे हैं तो ध्यान रखें कि आपको यहाँ गर्दन पर भी पेंट करना ज़रूरी है। ये प्रॉपर तरीके से पेंट हो जाने के बाद आपको इसकी ओपेसिटी मैनेज करना होगा। और अभी काम पूरा नहीं हुआ, अभी बहुत सारा काम बाकी है इसमें। अब हम लोग इसकी ओपेसिटी यहाँ से मैनेज करेंगे। ओपेसिटी कम करना है, आप क्लिक करके ड्रैग कीजिए इस तरह से और ओपेसिटी कम कीजिए। बहुत ज़्यादा आपको नहीं रखना है, 60-70% के आसपास रख सकते हैं। फिलहाल मैं इसको 65% रख रहा हूँ। अब आप देखें बिफोर आफ्टर, ये देखिए बिफोर एंड आफ्टर। ओवरऑल आपको दिखाता हूँ, ये देखिए बिफोर एंड आफ्टर। अभी और काम बाकी है, वो ये कि आपको लिप्स पर प्रॉपर कलर यूज़ करना होगा, शार्पन यूज़ करना होगा और उसके बाद हम लोग लेवल्स और कर्व यूज़ करेंगे। तो फिलहाल मैं इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। Control shift alt and E press करके एक स्क्रीनशॉट लिया और नीचे के दोनों लेयर्स को मैं डिलीट कर देता हूँ ताकि फाइल साइज छोटी हो जाए और इसकी ज़रूरत भी अब नहीं है क्योंकि हमने स्क्रीनशॉट ले लिया है। अब उसके बाद आप यहाँ से सॉलिड कलर लेंगे और इसमें जो कलर यूज़ करेंगे वो थोड़ा पिंक कलर होना चाहिए इस तरह का। बाद में आप इसको चेंज कर सकते हैं और इसके लेयर मास्क को कंट्रोल आई से इन्वर्स कर लेंगे और इसके लिप्स पर प्रॉपर तरीके से पेंट करेंगे। ब्रश टूल पर रहते हुए फ्लो को कम करके रखेंगे और वाइट कलर को ऊपर रखते हुए आप पेंट करेंगे इसके ऊपर। आप अच्छे से पेंट करेंगे। मैं फिलहाल फास्ट कर रहा हूँ। अब ये देखें पूरा पेंट हो गया है। पेंट हो जाने के बाद अब इसके ब्लेंडिंग मोड को यहाँ से चेंज करेंगे। आप यहाँ यूज़ करेंगे सॉफ्ट लाइट। अब उसके बाद आप इस लेयर पर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अंडरलाइंग लेयर को ब्रेक करेंगे। ऑल्ट प्रेस करके आप इसको ब्रेक कर लीजिएगा, यहाँ क्लिक करके इस तरह से, और इसे आगे लेकर जाएंगे और इसे एडजस्ट करेंगे जो परफेक्ट लग रहा हो। ये देखिए इस तरह से हमने दोनों तरफ ऑल्ट प्रेस करके ब्रेक कर दिया है। अंडरलाइंग लेयर को ब्रेक करना ज़रूरी था, उससे आपका टेक्सचर अच्छा आता है। अब उसके बाद हम लोग यहाँ से ओके कर लेंगे और इसकी ओपेसिटी मैनेज करेंगे। आप इसकी ओपेसिटी कम करेंगे, अगर आप कम नहीं करेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। ये देखिए हमने कम कर लिया है। अब उसके बाद आप जो भी कलर एडजस्ट करना चाहते हैं आसानी से कर सकते हैं। उसके लिए आप इस लेयर पर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से कलर आप एडजस्ट कर सकते हैं। जो कलर एडजस्ट हो रहा है वो कलर आप यहाँ से चाहें तो यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल ये देखिए ये कलर अच्छा लग रहा है, मैं इस कलर को यूज़ करूँगा। अब उसके बाद हम लोग कुछ एडजस्टमेंट लेयर यूज़ करेंगे और इसके लेवल्स एंड कर्व्स को ठीक करेंगे। देखिए यहाँ पर मैं एडजस्टमेंट लेयर पर क्लिक करके सबसे पहले इसके लेवल्स को अब मैं चेक करूँगा। ये देखिए यहाँ पर लाइट नहीं है, मैं थोड़ा सा इसे ऐड करूँगा आगे की तरफ ताकि इस पर लाइट प्रॉपर आ सके, इतना भी ज़्यादा नहीं, ये ठीक है। और यहाँ से राइट की तरफ ये देखिए यहाँ पर खाली था इसलिए हमने यहाँ से राइट किया। अब उसके बाद इसकी ओपेसिटी मैं कम करूँगा, 80 परसेंट सेवेंटी परसेंट कर सकते हैं, मैं 80 परसेंट रखूँगा और यहाँ से एंटर प्रेस करेंगे। अब उसके बाद यूज़ करेंगे हम लोग कर्व। कर्व पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप ऊपर की तरफ लेकर जाएंगे इसे और यहाँ से थोड़ा नीचे की तरफ करेंगे, ये ठीक है। और इसकी ओपेसिटी आप कम करेंगे 70-60 परसेंट के आसपास, फिलहाल मैं 60 परसेंट रखूँगा। अब उसके बाद overall control shift alt and E press करके स्नैपशॉट लेंगे और नीचे के सभी लेयर्स को आप डिलीट कर लीजिए। टॉप लेयर पर रहते हुए आपको यूज़ करना है फिल्टर्स और इस बार हम लोग यूज़ करेंगे शार्पन। तो आप यहाँ आ जाएं फिल्टर में और यहाँ पर यूज़ करेंगे शार्पन। ध्यान रखें कि अगर आप चाहें तो इसको स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो एक अच्छा रिजल्ट आएगा, लेकिन अगर आप स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो इसकी एक कॉपी और बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। फिलहाल मैं इसको कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट करूँगा और यहाँ से फिल्टर में जाकर शार्पन में जाएंगे और यहाँ से यूज़ करेंगे हम लोग स्मार्ट शार्पन और थोड़ा सा ऐड करेंगे स्मार्ट शार्पन। ये देख सकते हैं बिफोर आफ्टर, ये देखिए बिफोर एंड आफ्टर। तो इस तरह से आपको स्मार्ट शार्पन यूज़ करने की जरूरत पड़ेगी। अब यहाँ से ओके कर लेंगे। स्मार्ट शार्पन ऐड हो गया है। आप देखेंगे स्मार्ट शार्पन यूज़ करने से क्या फ़ायदा हुआ, आप देख सकते हैं बिफोर आफ्टर, ये देखिए बिफोर एंड आफ्टर, इतना फ़र्क हो चुका है। अब आप अपने ओरिजिनल इमेज को देखें, आपको अच्छे से समझ में आएगा कितना फ़र्क हुआ है। ये देखिए before and after, before and after, इतना ज़्यादा चेंजेस हो गया है तीन चार स्टेप्स में। अभी कुछ चीज़ें और बाकी है, अगर आप चाहें तो उसे भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आईज़ को शार्पन करना, दोनों आईज़ में थोड़ा सा ब्राइटन ऐड कर सकते हैं, जो पिछले ट्यूटोरियल में हमने बताया भी था कि आप आंखों में ब्राइटनेस कैसे ऐड कर सकते हैं। अगर आपने उस ट्यूटोरियल को नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिए। और फ्रेंड्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप चाहते हैं फ़ोटोशॉप को अच्छे से सीखना तो मेरे ऑनलाइन प्रीमियम क्लास को ज़रूर ज्वाइन कीजिए। उसमें आपको फ़ोटो एडिटिंग, स्क्रीन Retouching और फ़ोटोशॉप के हर एक चीज़ को डिटेल्स में सिखाता हूं, तो आप ज़रूर ज्वाइन कीजिए। ज्वाइन करने के लिए मैंने अपना ईमेल आईडी और कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जब चाहें मुझे कॉल कर सकते हैं। और किसी तरह का कुछ क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, उसका सॉल्यूशन ज़रूर लेकर आऊँगा। वीडियोस अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much friends.